तो हेलो दोस्तों, आ गए एक और नए वीडियो के साथ और इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं ODIOUS NUMBER के बारे में। तो चलिए आइए सबसे पहले देख लेते हैं ODIOUS NUMBER होता क्या है। तो जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर इनपुट में थर्टीन दिया गया और आउटपुट में कुछ इस तरह का बाइनरी इक्विवेलेंट पहले प्रिंट कराया गया, फिर नंबर ऑफ वंस मतलब कितना नंबर ऑफ वन प्रेजेंट है इस बाइनरी इक्विवेलेंट में वो प्रिंट कराया गया, उसके बाद ODIOUS NUMBER रिटर्न कर दिया। तो यहाँ पर हुआ क्या, यहाँ पर क्या हो रहा है कि थर्टीन का जो बाइनरी इक्विवेलेंट है वो होता है वन वन ज़ीरो वन, ठीक है। तो उसमें कितना नंबर ऑफ वन प्रेजेंट है, three number of one present है, मतलब कि तीन ठो वन आ रहा है यहाँ पर। तो ODIOUS NUMBER का कंसेप्ट ये है कि कोई भी नंबर का बाइनरी इक्विवेलेंट जो होता है उसमें अगर odd number of one present है तो उसको ODIOUS NUMBER बोला जाएगा, और अगर odd number of one present नहीं है तो उसको ODIOUS NUMBER नहीं बोला जाएगा। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि वन वन ज़ीरो वन में यहाँ पर थ्री वन प्रेजेंट है, तो यानी कि odd number of one present है, तो इसलिए यहाँ पर इसको ODIOUS NUMBER बोला गया है। बाइनरी क्या होता है, मतलब जो कंप्यूटर होता है उसमें हर एक नंबर, हर एक कैरेक्टर का एक बाइनरी फॉर्म होता है जिसके ऊपर मतलब कंप्यूटर बाइनरी डिजिट्स को ही समझता है। आप जो थर्टीन डालते हैं उसका एक बाइनरी इक्विवेलेंट होता है, इलेवन डालते हैं उसका एक बाइनरी इक्विवेलेंट होता है, ए डालते हैं उसका एक बाइनरी इक्विवेलेंट होता है। तो कंप्यूटर बाइनरी फॉर्म में ही चीज़ को समझता है। आप जैसा सोच रहे हैं कि थर्टीन डालने से वो थर्टीन समझा, नहीं, वो उसको बाइनरी में कन्वर्ट करता है और कन्वर्ट करने के बाद समझता है कि हाँ ये वैल्यू थर्टीन है, ठीक है। तो वही बाइनरी होता है। तो यहाँ पर देख लेते हैं, यहीं तक आपका प्रिंट करना है, ठीक है। तो उसके बाद देख लेता है कि बाइनरी नंबर मतलब किसी भी डेसिमल नंबर को बाइनरी नंबर में कन्वर्ट किया है कैसे जाता है। तो सबसे पहले यहाँ पर करना क्या है, आपको जो नंबर दिया यानी कि थर्टीन आपने इनपुट डाला, तो थर्टीन बाई टू यानी कि थर्टीन को टू से डिवाइड किया आपने तो क्या आया, सिक्स, कोसेंट सिक्स आया, और रिमाइंडर कितना बचा, वन, रिमाइंडर वन ही बच रहा है ना, तो टू इंटू सिक्स ट्वेल्व, फिर रिमाइंडर कितना बचा वन। तो उसके बाद क्या करना है, सिक्स को डिवाइड करना है टू से, तो कितना बचा थ्री। उसके बाद यहाँ पर रिमाइंडर कितना बच रहा है zero, two into three six कितना हो गया ज़ीरो, क्वोशेंट में आपका कितना है थ्री, तो फिर थ्री को टू से डिवाइड करना बचा वन, यहाँ पर कोसेंट और रिमाइंडर कितना बचा वन। फिर वन को जब आप टू से डिवाइड करेंगे तो कोसेंट कितना बच रहा है ज़ीरो, और उसके बाद रिमाइंडर कितना बच रहा है वन। तो इस तरह से आपको बाइनरी नंबर कैलकुलेट करना है, किसी भी डेसिमल को बाइनरी में कन्वर्ट इसी प्रकार करना है आपको। और आपका ये जो नीचे से ऊपर जाना है, यानी नीचे से ऊपर जब आपका ज़ीरो आ गया, मतलब कि कोसेंट जब आपका ज़ीरो बच रहा है उस टाइम जो रिमाइंडर है वहाँ से चालू करके ऊपर की तरफ बढ़ना है, यानी कि इसका बाइनरी इक्विवेलेंट हो जाएगा वन वन ज़ीरो वन, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया कि बाइनरी इक्विवेलेंट कैसे निकलता है। उसी तरह हर नंबर के एक एक बाइनरी इक्विवेलेंट होते हैं, जैसे कि वन का बाइनरी इक्विवेलेंट वन होता है, फिर टू का बाइनरी इक्विवेलेंट टेन होता है, थ्री का इलेवन होता है। उसी प्रकार यहाँ पर थर्टीन का बाइनरी इक्विवेलेंट वन वन ज़ीरो वन होता है, ठीक है। तो यही हम लोग अपने कोडिंग में देखने जा रहे हैं। तो देख चलिए आइए देखते हैं इसकी कोडिंग कैसे करना है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर मैंने एक पैकेज बनाया है नंबर्स के नाम से और उसके बाद लिखा है import java dot util dot star. ये मैंने क्यों लिखा है, क्योंकि मेरे को नंबर एक इनपुट लेना है, जो नंबर को चेक करना है कि odious है कि नहीं है, ठीक है। फिर पब्लिक क्लास मैंने ODIOUS NUMBER बनाया है, उसके बाद पब्लिक ये सब तो बहुत ही बेसिक है, स्कैनर एस सी स्कैनर का ऑब्जेक्ट क्रिएट किया है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर मैंने तीन वेरिएबल ए डी एफ उसको इंटीजर टाइप से मैंने डिक्लेयर किया है। ए में आपका नंबर इनपुट होने वाला है, जिसको चेक करना है कि वो odious है कि नहीं, और डी का यूज़ और एफ का एफ का यूज़ आपका काम में आएगा कि कितना नंबर ऑफ वन प्रेजेंट है वो कैलकुलेट करने में, उसको मैंने इनिशियलाइज कर दिया ज़ीरो से। और स्ट्रिंग एस जो है वो आप इस, उसको मैंने नल से इनिशियलाइज कर दिया है, और वो आएगा आपका क्या बोलते हैं आ, कितना जो बाइनरी इक्विवेलेंट है उसको स्टोर करने में। तो आप सोच रहे होंगे कि आप इंटीजर में कैलकुलेट करेंगे उसको स्ट्रिंग में क्यों स्टोर करेंगे, तो स्ट्रिंग में स्टोर करने से आसानी रहता है, तो आपको आगे प्रोग्राम में पता चल जाएगा कि किस तरह स्टोर करना है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर मैंने एक मैसेज दिया एंटर योर नंबर। तो यहाँ पर आप कोई भी मैसेज दे सकते हैं अपने मन मुताबिक। तो यहाँ पर मैंने एक इंटर योर नंबर दिया, उसके बाद ए में इनपुट लिया S C dot next int, ये तो आपको पता ही होगा कैसे इनपुट लिया जाता है। तो ए में आपका नंबर इनपुट हो गया, मान लीजिए थर्टीन इनपुट हो गया। तो उसके बाद क्या किया मैंने, while a not is equals to zero, यहाँ पर वाइल लूप के अंदर मैंने कंडीशन दिया है कि ए जब तक ज़ीरो ज़ीरो के बराबर नहीं होता है, ठीक है। तो उसके बाद क्या हो रहा है, यहाँ पर ब्रैकेट मैंने चालू किया, तो ये वाला जो आप पूरा स्टेटमेंट देख रहे हैं ये यहाँ तक, ये आपका पूरा वाइल लूप के अंदर में है, ठीक है। तो डी में उसके बाद क्या स्टोर हो रहा है, डी में आपका स्टोर हो रहा है a mod two. A mod two करने से क्या हो जा रहा है कि आपका रिमाइंडर मिल जा रहा है। जब आप थर्टीन को टू से डिवाइड कर रहे हैं तो आपका रिमाइंडर कितना मिल रहा था, याद है आपको? आपका रिमाइंडर मिल रहा था वन। तो यहाँ पर डी में वन स्टोर हो जाएगा, और अगर डी का वैल्यू वन के बराबर होता है तो फ्रिक्वेंसी बढ़ा देगा, यानी कि वन अगर आपको मिल गया तो यहाँ पर एक बढ़ जाएगा, ज़ीरो था तो एफ में वन हो जाएगा। फिर उसके बाद क्या हुआ, S is equals to D plus one. तो यहाँ पर आपको, यहाँ पर कर क्या रहा हूँ मैं, यहाँ पर मैं सिंपली एक स्ट्रिंग वेरिएबल लिया है और उसमें स्टोर कराते जा रहा हूँ, जैसे वन प्लस नल, मतलब क्या हुआ आपका एस में स्टोर हो गया वन। तो आप कोई भी इंटीजर को अगर स्ट्रिंग वेरिएबल में स्टोर कराना चाहते हैं तो आप सिंपली उस वेरिएबल का नाम लिख देंगे तो आपका वो सिंपली स्ट्रिंग वेरिएबल में स्ट्रिंग में कन्वर्ट हो जाएगा। तो मत, ये वाला जो अब आप देख पा रहे हैं वन प्लस एस करने के बाद एस में आपका वन तो स्टोर हो गया, लेकिन वो उसको अब आप इंटीजर के तरह इस्तेमाल नहीं कर सकते। जैसे कि One plus one two value return नहीं करा सकते हैं। अगर आपको कराना ही है तो आपको एस को पहले इंटीजर में कन्वर्ट करना होगा। तो ये सब के बारे में मैंने बता रखा है, तो आप मेरी पिछली वीडियोस देखें, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने क्या किया है, सिंपली एस स्ट्रिंग वेरिएबल में मैंने स्टोर करा लिया है। मैं चाहता तो इंटीजर में भी करा लेता, लेकिन स्ट्रिंग में ज़्यादा आसान है, स्ट्रिंग में इसीलिए कराया है, ठीक है। तो उसके बाद क्या हो रहा है, उसके बाद a is equals to a by two किया मैंने। तो वहाँ पर आप, आप जैसे कि मैंने आपको पिछले में बताया, तो उसमें जो कोशेंट आ रहा था उसको वापस से टू से डिवाइड करना था। तो a is equals to a by two करने से आपका थर्टीन को जब आप टू से डिवाइड कर रहे हैं तो उसका कोशेंट जो है वो ए में स्टोर हो जा रहा है। ए में कितना स्टोर हो जा रहा है, ए में सिक्स स्टोर हो जा रहा है। तो फिर वापस से चेक कर रहा है कंडीशन कि ए ज़ीरो के बराबर हुआ है कि नहीं, ज़ीरो के बराबर नहीं हुआ है तो फिर d is equals to a mod two कर रहा है। ए मॉड टू करने से क्या स्टोर हो जा रहा है, डी में ज़ीरो, ठीक है, डी में ज़ीरो स्टोर हो जा रहा है। तो फिर d is equals to equals to one वाला कंडीशन फॉल्स हो जा रहा है। तो आपका यहाँ पर जो एफ प्लस प्लस होना चाहिए वो नहीं होगा। क्यों नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर डी वाला जो कंडीशन है वो फॉल्स हो जा रहा है। फिर s is equals to d plus s किया गया। डी प्लस एस करने से क्या हो गया, one plus D plus S करने से एस का वैल्यू अभी कितना है, आपका एस का वैल्यू वन है, तो ज़ीरो प्लस वन करने से क्या हो गया, एस में ज़ीरो वन स्टोर हो गया। यहाँ पर मैं स्ट्रिंग में इसको उल्टा स्टोर करा रहा हूँ। क्यों उल्टा स्टोर करा रहा हूँ, जैसा कि मैंने आपको बताया था अभी थोड़ा देर पहले कि आपको उल्टी तरफ से चलना है। वन, जैसे कि अगर आप सीधी तरफ से चले तो वन ज़ीरो वन वन आ रहा था, तो वो नहीं लेना है, वो उसका बाइनरी इक्विवेलेंट नहीं है, नीचे से ऊपर यानी कि वन वन ज़ीरो वन, इसलिए मैं उल्टा स्टोर करा रहा हूँ, वन ज़ीरो फिर वन फिर वन आएगा, ठीक है। तो आपका सिंपली स्टोर हो जाएगा एस में वन वन ज़ीरो ज़ीरो, उल्टा स्टोर करा रहा हूँ। एस में क्या था वन पहले, फिर डी में क्या आया ज़ीरो, तो ज़ीरो प्लस वन आपका एस में स्टोर हो गया ज़ीरो वन, ठीक है। उसके बाद ए बाई टू कर दिया, यानी कि सिक्स बाई टू यानी थ्री हो गया। तो उसी तरह वाइल लूप में वापस से घूमेगा और आपका इसी तरह आपका प्रोसेसिंग जब तक कम ए का वैल्यू ज़ीरो नहीं हो जाता तब तक प्रोसेस चलेगा, ठीक है। उसके बाद मैंने यहाँ पर क्या किया, यहाँ पर मैंने प्रिंट करा दिया है बाइनरी इक्विवेलेंट प्लस एस, मतलब कि यहाँ पर जो आपका बाइनरी इक्विवेलेंट मैसेज दिया मैंने और उसका जो इक्विवेलेंट आ रहा है, जैसे कि थर्टीन का वन वन ज़ीरो वन आ रहा था तो वो यहाँ पर प्रिंट करा दिया। और उसके बाद क्या किया मैंने, यहाँ पर if f mod two is equals to zero, मतलब कि अगर आपका जो एफ में वैल्यू स्टोर है, आप अगर आपका एफ में थ्री स्टोर है तो f mod two is equals to equals to zero वाला कंडीशन फॉल्स हो जाएगा। अगर आपका कोई इवन नंबर स्टोर है तो f mod two is equals to equals to zero true हो जाएगा। तो अगर कोई भी इवन नंबर हुआ तो ये वाला कंडीशन ट्रू होगा, तब आपका क्या रिटर्न कर देगा, नॉट अ ODIOUS NUMBER. और अगर ऑड नंबर हुआ तो एल्स वाला कंडीशन रन करेगा और ODIOUS NUMBER यहाँ पर प्रिंट करा देगा, ठीक है। तो चलिए आइए इसको रन करके देख लेते हैं क्या हो रहा है।
तो यहाँ पर थर्टीन मैंने आपको भी बताया, तो थर्टीन ही देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ODIOUS NUMBER दिखा रहा है, ठीक है। और यहाँ पर मान लीजिए ट्वेल्व डाल दिया मैंने, तो not a ODIOUS NUMBER आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। इसका बाइनरी इक्विवेलेंट वन वन ज़ीरो ज़ीरो होता है, ठीक है। तो आपको आशा करता हूँ यहाँ तक समझ में आ गई होगी। और अगर आप इस, इस पूरे कोड को देख मतलब कि रिटन फॉर्मेट में चाहते हैं और चाहते हैं कि आप वहाँ से कॉपी कर कर अपने कंपाइलर में रन कर कर देखें, तो मैं नीचे एक लिंक दे दूँगा, उसमें से जाकर आप ये पूरे कोड को देख सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं। तो चलिए तब तक के लिए बाय।